Good morning friends, welcome back to your own channel abpadhegaindia। आज हम लेकर आए हैं भारतीय संविधान के भाग 4। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए दोस्त, तो आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। मेरा पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति का अभिभाषण राष्ट्रपति के ऑप्शंस हैं विशेष संचित द्वारा तैयार किया जाता है, संसदीय मंत्री द्वारा तैयार किया जाता है, राष्ट्रपति की पसंद से कैबिनेट मंत्री द्वारा तैयार किया जाता है और प्रधानमंत्री तथा उसके मंत्रिमंडल द्वारा तैयार किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, प्रधानमंत्री तथा उसके मंत्रिमंडल के द्वारा तैयार किया जाता है। देखिए, जो राष्ट्रपति संसद में जो अभिभाषण देते हैं उसको अनुच्छेद 87 के आधार पर, कितना, अनुच्छेद 87 के आधार पर कौन तैयार करता है? संघीय मंत्रिमंडल तैयार करता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रक्रिया को संविधान में संशोधन द्वारा बदला जा सकता है, परंतु इस प्रकार का संशोधन, तो इसका भी जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लोकसभा तथा राज्यसभा के 2/3 बहुमत तथा उसके आधे से अधिक राज्यों की विधानसभाओं द्वारा अनुमोदन से किया जाता है। देखिए, अगर संविधान संशोधन की बात की जाए तो वो किस संविधान संशोधन में किया जाता है? 368 के तहत। 368 के तहत संविधान संशोधन है। और कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है कहाँ से? साउथ अफ्रीका से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किससे प्रति उत्तरदायी होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कि संसद के प्रति उत्तरदायी होता है। तो देखिए, इसमें एक क्वेश्चन कभी कभी ये पूछा जाता है कि मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से किससे, तो अगर सामूहिक पूछा जाएगा तो अब सामूहिक में होगा लोकसभा या संसद के प्रति। किसके प्रति? लोकसभा या फिर संसद के प्रति। लेकिन अगर यही क्वेश्चन में पूछ दिया जाए कि व्यक्तिगत के किसके प्रति उत्तरदायी होता है, तो व्यक्तिगत होगा वो प्रधानमंत्री के प्रति उत्तरदायी। ठीक है, और एक चीज और देखिए, ये ध्यान रखने वाली यहाँ पे एक और बात है कि अनुच्छेद 74 के आधार पर, कितना, अनुच्छेद 74 के आधार पर राष्ट्रपति अपने सलाह के लिए मंत्रिपरिषद का गठन करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 4।
राष्ट्रीय संकट के समय राष्ट्रपति को लोकसभा के कार्यकाल में वृद्धि करने का अधिकार है। एक समय में यह वृद्धि अधिक से अधिक कितने समय के लिए की जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 6 मंथ, 6 माह। देखिए आपातकाल को लोकसभा में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है, लेकिन हर एक 6 महीना पे संसद की अनुमोदन होना जरूरी है। ठीक है, जैसे कि एज फॉर एग्जांपल में बढ़ाया भी गया था पांचवी लोकसभा, जो कि कब से कब था, 1971 से लेके 1977। तो ये इसका एक उदाहरण है कि पांचवी लोकसभा को बढ़ाया गया था। उस समय प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, और इंदिरा गांधी का जो टेन्योर था वो था 1966 से लेके 1977 तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 5। निम्न में से किसके द्वारा अविश्वास प्रस्ताव पास किए जाने पर मंत्रिपरिषद को त्याग देना पड़ता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लोकसभा। देखिए ये हमेशा याद रखिएगा, अविश्वास प्रस्ताव जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ पेश किया जाता है, निम्न सदन में ही पेश किया जाता है। अब निम्न सदन की बात करते हैं तो मतलब कि केंद्र में अगर मुझे पेश करना होगा अविश्वास प्रस्ताव तो हमेशा लोकसभा में पेश किया जाएगा, और अगर राज्य में पेश करना हो तो हमेशा विधानसभा में पेश किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 6। निम्नलिखित में से कौन लोकसभा का सर्वप्रथम प्रमाणित विरोधी दल का नेता था? देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B Y B Chavan. Y B Chavan ही जो थे वो मुख्य विपक्षी दल के प्रथम नेता थे। और देखिए विपक्ष के मान्यता के लिए करना क्या होता है, कम से कम 1/10 स्थान सदन का प्राप्त हो उसको, कितना, 1/10 प्राप्त होना चाहिए सदन का उसको स्थान। और इस समय जब इंदिरा गांधी की सरकार थी कब, 1966 से लेके 1977 तक। उसके बाद 1966 से लेके 1977 के बाद एक सरकार बन के आई जिनका नाम था मोरारजी देसाई। और ये जो मोरारजी देसाई थी इनकी सरकार थी 1977 से लेके 79 तक। और इसी टेन्योर में 1977 से लेके 79 के बीच में ही एक कांग्रेस के जो थे वाईबी चौहान, यही मुख्य विपक्षी दल के नेता, प्रथम प्रमाणित विरोधी दल के नेता बने। और ये जो मोरारजी देसाई थी वह प्रथम गैर कांग्रेसी सरकार थी। और यही जो मोरारजी देसाई हैं ये सबसे पहले प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देने वाले प्रथम प्रधानमंत्री हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 7। संसद की किस समिति के सदस्यों की संख्या सबसे अधिक होती है? तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्राकलन समिति। देखिए लोक लेखा समिति में कितने होते हैं मेंबर? लोक लेखा समिति में 22 मेंबर होते हैं, जिसमें क्या होता है 15 लोकसभा से और 7 राज्यसभा से होते हैं। प्राकलन समिति में कितने होते हैं? 30 मेंबर होते हैं, और तीसों के तीसों जो होते हैं वो किससे होते हैं? लोकसभा से होते हैं। कार्य मंत्रणा समिति में कितना सदस्य होते हैं? 15 सदस्य होते हैं। सार्वजनिक उपक्रम समिति में 22 सदस्य होते हैं, जिसमें कि क्या 15 लोकसभा से होते हैं और 7 राज्यसभा से होते हैं। तो जो सबसे ज़्यादा मेंबर होते हैं वो प्राकलन समिति में है, और इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 8।
सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पद पर कब तक बने रहते हैं? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, 65 वर्ष की आयु तक वो बने रहते हैं अपने पद पर। देखिए सर्वोच्च न्यायालय अगर पूछा जाएगा सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश तब हो जाएगा 65 वर्ष। अगर उच्च न्यायालय का पूछा जाएगा तो उच्च न्यायालय मतलब हाई कोर्ट का अगर पूछा जाएगा तब हो जाएगा 62 वर्ष। और ये भी 62 वर्ष कब हुआ था? 15वां संविधान संशोधन 1963 के द्वारा। पहले 15वां संविधान संशोधन 1963 से पहले हाई कोर्ट का कितना ही था, हाई कोर्ट का न्यायाधीश जो थे वो 60 वर्ष में ही रिटायर होते थे, लेकिन उसको बढ़ा के क्या कर दिया गया था, 62 वर्ष। मतलब अभी तत्काल में सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होंगे वो 65 वर्ष पर अपने पद से रिटायर होंगे और उच्च न्यायालय के जो होंगे वो 62 होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 9। संविधान का कौन सा अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय को अपने निर्णय अथवा आदेश पर पूर्ण विचार का अधिकार प्रदान करता है? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 137। अब देखिए अनुच्छेद 137 के तहत ही क्या है, न्यायिक पूर्वावलोकन, न्यायिक पुनर्विलोकन। और इसे लिया कहाँ गया है से है, इसे लिया गया है अमेरिका के संविधान से। ठीक है, अब ये जो अनुच्छेद 164 की अगर बात करते हैं तो अनुच्छेद 164 में मुख्यमंत्री का जिक्र है। किसका? मुख्यमंत्री का। अगर उसके बाद 124 का जिक्र करते हैं तो 124 में क्या है, सर्वोच्च न्यायालय का गठन है, सर्वोच्च न्यायालय का गठन। और 153 की अगर बात करते हैं तो 153 में है राज्यों के लिए राज्यपाल। किसके लिए? राज्यों के लिए राज्यपाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 10। जब कोई व्यक्ति एक से अधिक राज्यों के राज्यपाल के रूप में कार्य करता है तो उसका वेतन, देखिए ये आपको पता ही होगा कि जो राज्यपाल है वो एक साथ एक से अधिक राज्यों के राज्यपाल हो सकते हैं। तो अगर इस क्वेश्चन की बात करते हैं तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उस राज्य द्वारा दिया नहीं, इसका जो सही आंसर होगा, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उस राज्य द्वारा दिया जाता है लेकिन राष्ट्रपति के सुझाए जाने पे। मतलब कि ये राष्ट्रपति एक से अधिक जब भी कोई राज्यपाल होगा तो दोनों राज्यपालों का वेतन किस अनुपात में दिया जाएगा ये राष्ट्रपति निर्धारित किए करेंगे। और जो ये आप देखिए कि जो राज्यपाल का जो वेतन होता है वो कहाँ से दिया जाता है, तो राज्य के संचित निधि से दिया जाता है। कहाँ से? राज्य के संचित निधि से दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 है, संसद किसी भी राज्य की विधान परिषद को किसकी सिफारिश पर समाप्त कर सकती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, राज्य की विधानसभा की सिफारिश पर वो उसे समाप्त करती है। देखिए राज्य विधान परिषद का गठन और समापन दोनों राज्य विधानसभा के द्वारा पारित होता है। राज्य विधानसभा के द्वारा कोई जो संकल्प प्रस्ताव के आधार पर संसद करता है। अब देखिए ये जो विधान परिषद है ये अभी कितने राज्यों में है? अभी 6 राज्यों में है। कौन कौन से राज्य हैं? बिहार है, कर्नाटक है, महाराष्ट्र है, तेलंगाना है और आंध्र प्रदेश है और यूपी। देखिए ये जो आंध्र प्रदेश है ये भी अब प्रस्ताव पारित कर दिया है कि विधान परिषद वो अपना खत्म करेगा। और इससे पहले जम्मू कश्मीर में था, लेकिन 370 जब से हटा तो वहाँ ख़त्म हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 12। किस राज्य में कांग्रेस ने सबसे अधिक, किस चुनाव में कांग्रेस ने सबसे अधिक स्थान प्राप्त किए तथा किसके नेतृत्व में? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1984 राजीव गांधी के समय में। देखिए राजीव गांधी का जो टेन्योर था वो था 1984 से लेके 1989 तक, ठीक है। और इससे पहले कौन थी? इससे पहले थी 1980 से लेकर 1984 तक इंदिरा गांधी। और इसी समय उनकी मौत हो जाती है। और इनके मौत होने के बाद जो राजीव गांधी प्रधानमंत्री बनते हैं, और ये जो राजीव गांधी थे वो सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री हैं अभी तक के। सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री कौन है? राजीव गांधी। और इन्हीं के अवधि में 1984 में ही सबसे ज़्यादा कांग्रेस सीट लेके आया था, और कांग्रेस जो सीट लेके आया था वो 415 स्थान लेके आया था कांग्रेस। अब देखिए जो 1980 से 1984 जो इंदिरा गांधी का टेन्योर है, और इसी समय इनकी मौत हो जाती है, ठीक है। तो ऐसे कुछ प्रधानमंत्री हैं जिनकी मौत क्या हो गई थी कि उनके पदावधि में ही हो गई थी। तो ऐसे तीन प्रधानमंत्री हैं, पहला हो गई है इंदिरा गांधी, फिर हो गया एक जवाहरलाल नेहरू और तीसरा हो गया लाल बहादुर शास्त्री। तो ये तीनों ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिनकी मृत्यु क्या हो गई, पदावधि में ही हो गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 13। निम्नलिखित में से किसे भारत का प्रथम उप प्रधानमंत्री बनने का गौरव प्राप्त है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Sardar Vallabh Bhai Patel. ये ही क्या थे? प्रथम उप प्रधानमंत्री थे। और अब तक लगभग 7 उप प्रधानमंत्री बने। लेकिन एक ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये जो उप प्रधानमंत्री का पद है इसका संविधान में कोई उल्लेख नहीं है, संविधान में कोई उल्लेख नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन कह रहा है अविश्वास प्रस्ताव और दूसरे अविश्वास प्रस्ताव के बीच कितना अंतर होना चाहिए? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ये देखिए यहाँ पे ये सी लिखा हुआ है, लेकिन इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 6 महीना। अब देखिए अविश्वास प्रस्ताव के बीच के अंतर कम से कम 6 माह का होना चाहिए, और अविश्वास प्रस्ताव जो हमेशा होगा वो हमेशा निम्न सदन में ही पेश किया जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 15। यूएनओ की महासभा ने मानव अधिकारों की घोषणा कब की? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 10 दिसंबर 1948 को। देखिए 10 दिसंबर 1948 को ही यूएन क्या किया था, मानवाधिकार का घोषणा किया था, और इसीलिए इसी 10 दिसंबर को हम लोग क्या मनाते हैं, मानवाधिकार दिवस मनाते हैं, मानवाधिकार दिवस। तो कभी कभी ये भी दिवस बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है कि मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो ये 10 दिसंबर मनाया जाता है। और 10 दिसंबर 1948 को क्या हुआ था कि मानवाधिकारों की घोषणा की थी यूएन ने, और इसीलिए मनाया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 16।
संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को कब अंगीकार किया? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि है 22 जुलाई 1947। अब देखिए 22 जुलाई 1947 को राष्ट्र ध्वज को क्या कर लिया गया था? अपना लिया गया था। ठीक है, अब इसके बाद राष्ट्रगान एवं राष्ट्रगीत को कब, राष्ट्रीय गान और राष्ट्रीय गीत की अगर हम बात करते हैं तो राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया? 22 जुलाई 1947 को। लेकिन 24 जनवरी 1950 को जो हमारा संविधान सभा था ये किसको किसको अपना लिया था? राष्ट्रीय गान को भी और राष्ट्रीय गीत को भी। ठीक है, और ये 24 जनवरी जो 1950 था, इसी दिन संविधान सभा की अंतिम बैठक थी और इसी दिन राजेंद्र प्रसाद को प्रथम राष्ट्रपति के रूप में चुन लिया गया था और इसी दिन ये निर्णय ले लिया गया था कि ये हमारा राष्ट्रीय गाना और ये हमारा राष्ट्रीय गीत है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। किसने कहा था संसदीय लोकतंत्र का अर्थ है एक व्यक्ति और एक मत? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा option number C, doctor Bhimrao Ambedkar. ठीक है, चलिए अगर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की बात करते हैं तो इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें कहा जाता है भारतीय संविधान का जनक, भारतीय संविधान का जनक। ठीक है, और साथ ही साथ ये क्या थे? संविधान सभा में जो प्रारूप समिति बनी थी उनके अध्यक्ष थे। और इस प्रारूप समिति में कितना मेंबर होते हैं? 7 मेंबर होते हैं। ठीक है, और ये भीमराव अंबेडकर को मरणोपरांत भारत रत्न मिला था 1990 में, याद रखिएगा। कभी कभी ये भी क्वेश्चन आता है कि भीमराव अंबेडकर को कब भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, तो इनको मरणोपरांत मिला था 1990 में। और ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, जिस प्रारूप समिति में कितने मेंबर होते हैं? 7 मेंबर होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है संघीय सूची में समाविष्ट विषयों की संख्या कितनी है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए 97। अब देखिए संघीय सूची के अंदर ये जो हमारे संविधान में जो 7वीं अनुसूची है, देखिए 7वीं जो अनुसूची है इसके अंतर्गत 3 सूची रखा गया है। कौन कौन सा? अगर बात करते हैं तो पहला रखा गया है संघ सूची, दूसरा रखा गया है राज्य सूची और तीसरा रखा गया है समवर्ती सूची। ठीक है, इस अगर संघ सूची की बात करेंगे तो इसमें मूलतः 97 था जब शुरू में था, लेकिन अभी कितना हो गया? अगर प्रेजेंट की बात करेगा तो अभी 100 है, लेकिन मूलतः 97 था। अगर राज्य सूची की बात करेंगे तो इसमें मूलतः 66 था, लेकिन अभी कितना है? 61 है। और अगर समवर्ती सूची की बात करेंगे तो इसमें मूलतः 47 मतलब 47 था और अभी कितना है? 52 है। तो ये याद रखिएगा, संघ सूची में मूलतः 97, अभी 100, राज्य सूची में मूलतः 66, अभी 61 और समवर्ती सूची में मूलतः 47 और अभी 52। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 19। भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो थे वो है ऑप्शन नंबर बी यानी सुकुमार सेन। देखिए सुकुमार सेन जो थे यही प्रथम निर्वाचन आयोग थे, आयुक्त थे। और इनका जो टेन्योर था वो था 21 मार्च से लेके 21 मार्च 1950 से लेकर 1958 तक। देखिए अगर बात करते हैं निर्वाचन आयोग की, तो निर्वाचन आयोग का जो स्थापना था वो हुआ था 25 जनवरी 1950 को। कब हुआ था? 25 जनवरी 1950 को निर्वाचन आयोग का स्थापना हुआ था। और जो प्रथम निर्वाचन आयुक्त बने थे वो बने थे सुकुमार सेन। देखिए ये याद रखिएगा, जो ये निर्वाचन आयोग था ये पहले एक सदस्यीय था। कितना था? एक सदस्य बस होते थे निर्वाचन आयोग में। लेकिन अक्टूबर 1993 के बाद से, अक्टूबर 1993 से ये जो निर्वाचन आयोग था इसको एक सदस्य से बढ़ाकर कितना कर दिया गया? 3 सदस्यीय कर दिया गया। और अभी फिलहाल ये 3 सदस्यीय ही है, ठीक है। और साथ ही अगर बात करते हैं तो जो चुनाव आयोग का जिक्र है ये किसमें है? भाग 15 में है। भाग 15 में अनुच्छेद 324 से लेके 329 तक निर्वाचन संबंधित विवरण है। अब अगर बात करते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त की, तो मुख्य चुनाव आयुक्त की अगर हम बात करते हैं तो मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति नियुक्ति करते हैं। और इनका जो कार्यकाल होता है वो कितना होता है? कार्यकाल या तो 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु, जो पहले हो जाए, ठीक है, या 65 वर्ष की आयु किसकी? मुख्य चुनाव आयुक्त की। लेकिन अभी हमने पढ़ा क्या कि मुख्य जो चुनाव आयुक्त है वो 3 सदस्यीय संस्था है, तो इसमें जो 2 और चुनाव आयुक्त होते हैं अगर उनकी आयु पूछा जाए तो उनकी 6 वर्ष या 62 वर्ष की आयु। मुख्य चुनाव की 65 वर्ष और जो अन्य चुनाव आयुक्त हैं उनके 2 अन्य चुनाव हैं आयुक्त हैं उनके 62 वर्ष तक की आयु होगा। और जो अभी अगर अभी फिलहाल की बात करते हैं तो अभी फिलहाल में हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? मुख्य चुनाव आयुक्त अभी फिलहाल की अगर बात करते हैं तो वो हैं सुनील अरोड़ा। कौन है? सुनील अरोड़ा। और वो केमा है? 23वां चुनाव आयुक्त हैं हमारे भी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 20। सरकारिया आयोग का गठन किस विषय पर रिपोर्ट देने के लिए किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, केंद्र राज्य संबंध के लिए। देखिए सरकारिया आयोग का गठन कब हुआ था, अगर इस सरकारिया आयोग की हम बात करते हैं तो इसका गठन हो गया था 1983 में, ठीक है। 1983 में इसकी अध्यक्षता कौन किए थे? RS Sarkaria, और इसीलिए इसको सरकारिया आयोग बोला गया था। जनरली जो आयोग होता है जिनके जो गठन, जिनके जो मुख्य होते हैं उन्हीं के नाम पे आयोग का नाम दिया जाता है, तो इसको RS Sarkaria. और ये भी जो था वो 3 सदस्यीय आयोग था और इनके साथ RS Sarkaria के साथ 2 और लोग थे, एक का नाम था बी शिवारमन और एक का नाम था MR Sen. ये 3 सदस्य थे। इनका गठन हुआ था 1983 में, लेकिन ये अपना रिपोर्ट सौंपे थे 1987 में। 1987 में इनका रिपोर्ट सौंपा गया था और इस रिपोर्ट में इन्होंने 247 सिफारिशों की घोषणा की थी। कितना प्रस्तुत किया था? 247 सिफारिश इनने प्रस्तुत किया था, ठीक है। और अगर केंद्र राज्य संबंध की हम बात करते हैं तो ये जो केंद्र राज्य संबंध है ये किसमें है? 7वीं अनुसूची में है।
सातवीं अनुसूची में। और इसे लिया कहाँ से गया है? कनाडा के संविधान से, कनाडा के संविधान से। ठीक है, तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहा होगा और ये जो सीरीज चल रहा है वो पसंद आ रहा होगा। तो thanks for watching. और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपसे नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अगर कोई सीरीज चाहिए, कोई नए क्वेश्चंस चाहिए या फिर जिस सब्जेक्ट के, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है।